नमस्कार दोस्तों मैं आप लोग का दोस नितिश हाजरू आप लोग के साथ एक बार फिर से एक नई वीडियो लेकर दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम इस टाइम पे एक सिरीज बना रहे हैं हमारी चैनल पे एक सिरीज चल रही है जिसमें कि हम नैनिरंडा ब्लोक में और रिखनी खाल ब्लोक में जो आदम खोर एक बाग हो रखा है जिसने चार लोगों को खाया हुआ है जहां जहां पर उसकी मैक्सिमम प्रेजन्स है उन उन जगाओं का एक्स्प्लोर कर रहे हैं और साइटिंग का भी चांस बना रहे हैं कि काश हम उसे देख पाएं किसी सामने प्रस्तुत कर रहे हैं कि कैसी खटिन परिस्तितियों में यहां पर लोगों की जीवन गाओं वालों का जीवन चल रहा है और कैसे उनके अहाला आते हैं इस टाइम तो दोस्तों चलिए मैं आज आप लोगों को नैनी डेंडा ब्लोक के उन शेत्रों का एक कहते नहीं क करता हूं उस उन शेत्रों की प्रेजेंटेशन करता हूं आपके सामने जहां पर उस आदमखोर बाग की मैक्सिमम प्रेजिंस है जहां पर वो देखा जा रहा है जो गाओं उसके खत्रे में चल रहे हैं जैसे कि हाला कि जहां पर हम खड़े हुए है यह जगा भी उसकी सब्सक्राइब करने के बात कर रहा था ना तो देखिए इसमें यह सामने की तरफ जो दो घर दिख रहे हूंगे आपको नदी के ओपर की तरफ दो घर यह कितने सॉलिटरी हैं और इस घर में सिर्फ दो लोग रहते हैं एक बहू और एक सास यह घर मैने पिछली बार भी ना यहां पर रोड हैं, ना यहां पर कोई जाने का इतना खास रस्ता है, और यहां तो कोई medical facility है तो छोड़िये, यहां तो कुछ भी facility नहीं है, यह नीचे की तरफ इनकी गौशाला बनी हुई है, यह जैसे दो घर है ना, तो इस में से नीचे वाला जो घर है, यह तो गौश और उनके बच्चे भी दिल्ली रहते हैं, लेकिन वो एड़िस नहीं कर पाती हुआ माहुल में, तो यह है ट्राइबल लाइफ, कि वो यहां से जाना नहीं चाहती, बले अकेले रह रही है, लेकिन यहां से जाना नहीं चाहती, और कितनी खतरनाक परिस्तितियों में रह रह है, लेडी, मैं तो क्या ब्रेवरी का लेवल, यू कांट इवन एक्सपेक्ट, दोस्तों यह जो एरिया है, हमारे कॉर्बेट सुकुन के पास वाले ही एरिया है, जहां पर हम रह रहे हैं, इसलिए हमें यहां की काफी वो है, लेकिन यह एरिया बहुत खतरनाक चल रहा है, इस मेनित राइगर के इतना दब दबा है यहां, बहत ही जादा बहुत ही खतरनाक गरणान। क सब्यों ने यह झॉद्धि अबिजब हम आये तब निधा यह ना जब निधा उदर भी रखा देखो फिर सीधे हाथ पर फिरा सीध्याथ पो उल्टे हाथ पर यह सीध्याथ पर लिए प्रूत यह अगा है कि खथर्णाप सिच्विशन हो भई अभी जम में हुआ हम अभी जब है तब निधा यह कि आज़ा कि आज़ा गाड़ी पीछे करता है कि दोस्तों सिच्वेशन कॉंप्लिकेटेड है यहां तो अभी जब हम आये थे तो यह था नहीं हां अब खून पड़ा है हां इसा लग रहा है जिसे उल्टे हाथ पे किसी को मारा हो और सीधे हाथ पे जाड़ी ओमें भी खून है है ना अब खून दोनों तरफ है अब जो थोड़ा पास से दिशेश के प्रूब जाए अगर कोई चीज अभी अभी हुआ है मुझा अभी हुआ है अब तो ऐसा लग रहा ज़िए शिकार अभी हुआ हुआ है रुकों कि जब हम आये तक था नहीं है बिल्कुल अब तो बहुत सार आगे है पाद्ये वाली जगा है को कि का मड़ें कआगे से अब अगए जाया गड़ी इसा दोस्तों देखो एक दम कून यह तो खून है निकून है यह लेकिन यह एक दम जो खून है हमानी नजर बचते ही अगर एक दोस्तो डाइड राइड पर भी है यह और यह और यहां आसपास कुछ भी नहीं है मतलब कोई घर नहीं कुछ नहीं और आगी जब हम आये थे तो ना तो यह खूण इधर था ना यह खूण इधर ता कि एग मिन्ट आ एक पार्ब आए यह नुदा करकर लाओं प्री हिर दोस्तोभ आदि вод फेकर हो तुयक्त तो कि ऐसा लग रहा उसने अभी अभी किल किया लेकिन नहां तो हमें कोई आवाज आई ना कुछ महसूस हुआ कि दोस्तों अभी हमें आई हुए यहां पर सिर्फ आदा घंटा ही हुआ हुआ आदा घंटे से बैठे हैं यहां और इसी बीच में देख लो कि महाल एकदम कि खतरनाक ही होगे खून है तो गाड़े घुमाने कोश्च करते हैं यहां तो कुछ लग रहा है सिच्वेशन खतरनाग लग रही है सिच्वेशन यहां तो कि रस्ते भी यहां के इतने तंग है ना एरिया भी पूरा बाग वाला है और महौल एकदम खतरना खोगे दोस्तों एकदम से खतरना होगे इस सिच्वेशन कि अगर वह यहीं है इसका मतलब तो यहीं है वह अगर दोस्तों आप लोगों से बात कर रहा था वीडियो बना रहा था कि मुझे तो पता ही नहीं चला कि एकदम से ऐसी सिच्वेशन हो जाएगी यहां कहां पड़ा है वह कून यहां वोरा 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 अ कि देखो दोस्तों कि दिख रहा है कि उस्टों है कि पीछ लूरूब जा कि देखो डोस्तों राइट पर भी खून पड़ा है लेफ्ट पर भी खून पड़ा है और जब हम अभी आये थे ना यह इधर खून था ना यह इधर खून था अब यह दोनों तरफ खून पड़ा हुआ इस टाइम situation दोस्तों बहुत ही इसका मतलब तो और हम ने वहाँ गाड़ी लगा रखी थी आगे अभी जहां से मैं गाड़ी मोड के लाऊंगा उस तरफ हमने गाड़ी लगा रखी थी और यह turn है बस हमें turn की वह ऐसे नहीं दिखा इसका मतलब क्लिश्वत यहां से क्लिश्वत दो आगर मैं महीं आणके लगा दूँगा तो यहां से गाड़ी दिखाए निए जहीं बताओ नजर बचते ही नजर बचते ही शिकार हो गया कितनी बड़ी वो है उसके अक सबॉन धाजा है ज्याद जयादा वहमारे हमें आयो आधर घंटे तो हुए थे हैं इसी बीच में आया है ये खुन लेफ्ट पर लेफ्ट पर लेफ्ट पर ये है दिख रहा है कि अब कुपन भी एकदम ताजा लग रहा है चोटा मोट थोड़ा बहुत नहीं है बहुत सारा है यहां पर इसने किस चीज कर शिकार कर दिया और यह एरिया भी पूरा भाग वाला है दोस्तों पूरा भाग वाला कोर कोर एरिया है यह उसका दोस्तों यहां पर गाड़ हो ड़के थोड़ी देर इंतजार करते हैं करना तो हमें कुछ और था जाना तो हमें और घाई था लेकिन अब यहां से वह मोड दिखनी रहा तभी वह हमारी नजर से बजगी चीज मतलब और उसने आवाज आवाज भी ज्यादा खास को हमें तो आवाज आई नहीं वैसे भी हमने वैसे शीशे बंद कर रहे तो आवाज इसलिए नहीं हो ज्यादा लेकिन माहौल दोस्तों यहां तो बहुत ही खतरनाक होगी सिच्वेशन मैंने गड़ी यहां लगा रखी थी इस लोग इस स्पोर्ट पर एग्जक्ट यही स्पोर्ट था और इस मोड से मूड को पार करते ही खून है और हमें वह जगा दिखनी रही है यहां से अब इसका मतलब वह चीज नीचे से आई और श शिकार भी होगे हमारे सामने शिकार होगे दोस्तों हमारी नजर थी इधर इन घरों की तरफ राइट पर और शिकार हो गया एक दम से कि इस एरियों को पूरे स्कैन करना चाहिए हमें एक बार एक तो दोस्तों यहां पसे नीचे नीचे की तरफ है उसका एरिया और नीचे की तरफ गाड़ी जाने की जगानी पैदल चलने का तो यहां इस टाइम तो मेरे को ऐसा थ्रीलिंग सा महसूस हो रहा ना कि मतलब यार न हो उससे पकड़ा किया कौन सी चीज लिखाकरा और भगा कर लाया होगा वह भगा कर भागलाया होगा वह घ्रश का यहां यह तो इसमें बातों में रहेaré और हमैं थ्यान होग lig необход किrinी अधर से कि यह देखिए forens Chili यह मोड सकंगर करते हैं पूरा कि क्योंकि श्कारत अब ही यह यह पहले दिखनी रहा था है में हाँ से कि उस नेज्म मारा है टinaire ज्यादा कौन और यह रोड़ पे हारोड पर भी थोड़ा फोड़ा कूने राइट की तरफ जाता हुआ इसे नीचे यहां से लेके उतरा है वो नीचे यहां से लेके वो नीचे उतरा है यहां से नीचे उतरने का रस्ता भी है ओ माई गॉड यार यही तो बाद है जंगल का सिच्वेशन ख़तरनागी रहती है उपर से नेजर बना के देखते हैं वह उपर से शायद बैठा तो खातो रहा होगा या तो खारा होगा या उसने हां रख रखा होगा कहीं लाया होगा वह भगाते होगा नीचे से आया होगा अचा है उपर से आया होगा दोस्तो यह वाली बात कह रहा था मैं या तो वह से यहां से लाया भगा के रोड रोड या वह से लाया होगा यहां से भगा के नीचे से भी उपर चड़ने का रस्ता है और जैसे खड़ी-खड़ी चड़ाई चल रहा है इस ताइम पर टाइगर तो 100 परसेंट चांस है नीचे है वो क्योंकि कहीं तो अगर इसने अभी-अभी शिकार किया है जैसे तो कहीं कहीं बैठके खा भी तो रहा हुआ यह यह तो अलगी मंज़र हो गया एक बार बिल्कुल एक बार ही चुप हो जाते हैं दोस्तों बिल्कुल ना एक बार ही चुप होते हैं बिल्कुल चुप किया कि अवया है जानको कि है एक बार ही कर गाने कि नई यार रिहां तो आवाज से कोई यी नहीं आरहिए और आ कि और शिकार भी बढ़ाई होगा क्योंकि खून काफी जअधा है विशे लग रहा मनले जदा पादात वह और राइट पर भी बढ़ा स्वेड़ा बारा नीचे लेजाने का वो है वह एख कि अजुन दोस्तों इस जगा से कि एक तो एंगल भी निए बन रहा न इस जगा का की टेडरी रौस पे है वो क्रोसच एंगल पर जगा है तो दूर अगर गाली लगा दें तो वह जगा नहीं दिख रही और वैसे भी वह आएगा क्यों वह तो नीचे ले गया और तो उसे लेके तूब्यक्य को नीचे की तरफ भीर अज़कल कंशलीप जक्त सफ़र। सिरुफ क्लेव हम आये थे हैं। जितना सुनसान एरिया है ना ये देखो मैं आगे चल के दिखाता हूँ आपको यहां तो कोई आसपस गाउं भी नहीं है तो इनसान तो यहां क्या आएगा हम जब आ रहे थे तो हमें कोई आते भी नहीं दिखा हुआ तो यह जानवर का ही है किसी का लेकिन उसे लाया की दर से भगा गे तो यही तो बात है जंगल में रहना है तो दिल मजबूत कहीं भी खून यह खून है यह सब है यह कहीं भी शिकार वगरा कहीं भी कि दिख सकता होता हुआ और इस टाइम तो वैसी मौल पूरा गरा में इस नैने डंडव लोक में इस रूट पे स्पैशली कि नैने डंडव रिखनी काल वाला रूट था जंगल का सड़क नहीं है आगे जिस जगा हम गए हुए थे कि देखो मैं आपको दिखाता हूं कि पहला गाओं कितना दूर है कि एरिया वी तो पूरा उसका ही वाला है ना टाइगर वाला ही यह रहा है यह सामने अभी गाओं आएगा बेलम यह सामने देखो गाओं है ना बेलम इसमें रहने वाले लोग बता रहे थे कि यहां पर आ गया था वो अभी दो दिन पहले दोस्तों जो भी चीज थी उसने पकड़ी वहीं से ही थी वह भगा के लाया होगा वह उसे अगर वह हमारे पास तक ले आता अगर वह चीज हमारे पास तक दोड़के आ जाती तो आज हमें यहीं दिख जाता वह पोस्ता यहां बिल्कुल हम से एक टर्le पीछे यह वह बस वह बिलकुल बस एक पहले टरण जो इसका मतलब अँर करो दोस्तों यहां तो मैं तो आपको दूसली लिग के चल रहा था रहा दाया इस यहां तो आपको अपको दूसरी हो गई फुल थ्रिल चलिए दोस्तों जो भी अपडेट होता है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूं नेक्स वीडियो में दोस्तों थ्रिल तो हो गई बहुत खतरनाक वाली हमसे अगले मोड पर होगे शिकार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा फ्रेंड्स लाइक जरूर कीजेगा मिलते हम नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अपने अपने परिवारा ख्याल रखें हर हर महादेव